आज़ादी के पचहत्तरवें अमृत महोत्सव के अवसर पर Rajyoga education and research foundation के अंतर्गत ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय सूरतगढ़ केंद्र पर तीन दिन से चल रहे बाल व्यक्तित्व विकास शिविर कार्यक्रम का समापन हुआ। शिविर में पाँच से पंद्रह साल तक के लगभग नब्बे बच्चों ने भाग लिया। बी के रानी द्वारा बच्चों के समग्र विकास के लिए अनेकों शिक्षाओं को जीवन में धारण करने के लिए कहानियों के माध्यम से समझाया गया, जिसमें सुबह समय पर उठना, समय पर स्कूल जाना, झूठ नहीं बोलना, झगड़ा नहीं करना, दया का भाव रखना, माता पिता व बड़ों का आदर करना, गुरुओं का सम्मान करना आदि आदि। रमेश आसवानी ने बच्चों को संबोधित करते हुए कहानी के माध्यम से बताया कि दो जनों के झगड़े का फायदा तीसरा व्यक्ति ले जाता है, इसलिए आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए, कभी भी आपस में झगड़ा नहीं करना चाहिए। कार्यक्रम के अंत में छोटे छोटे बच्चों द्वारा बहुत ही सुंदर कविताएं, गीत, कहानियां व डांस की प्रस्तुति दी गई। बच्चों में अति उमंग और उत्साह का माहौल था। सभी बच्चों ने अनुशासन में रहने का संकल्प लिया। बच्चों में उत्साह इतना अधिक था, वे कह रहे थे कि शिविर लगातार चलता रहना चाहिए। कार्यक्रम में बीके पुष्पा, राजपाल यादव, राजू परिहार, मुरली मनोहर दहिया, किशनपाल, बीके कमला बहन, जसप्रीत कौर आदि उपस्थित रहे। नमस्कार साथियों, शराबबंदी आंदोलन की राष्ट्रीय अध्यक्ष के नाते करौली जिले की करीरी ग्राम पंचायत के सभी ग्रामवासियों से निवेदन करती हूं, तीस मई को शराबबंदी को लेकर होने वाले मतदान में ज्यादा से ज्यादा ग्रामवासी वोट डालकर अपनी पंचायत को शराब मुक्त पंचायत बनाने में अहम भूमिका निभाएं।
वृक्ष मित्र समिति सूरतगढ़ आज 29 मई 2022 को बैठक हुई, जिसमें नई कार्यकारिणी गठित हुई। बैठक संरक्षक वृक्ष मित्र पवन जी बादला की अध्यक्षता व संरक्षक वृक्ष मित्र अनिल जी धानुका और मुख्य संरक्षक वृक्ष मित्र नवनीत जी मुंजाल की उपस्थिति में संपन्न हुई, जिसमें वृक्ष मित्र राजेंद्र सैनी को सर्वसम्मति से अध्यक्ष बनाया गया, वृक्ष मित्र राजीव चौहान को उपाध्यक्ष, वृक्ष मित्र राजन वर्मा को सचिव, वृक्ष मित्र अमित सारडा को कोषाध्यक्ष और प्रेस व मीडिया प्रभारी Anand Bagotia को बनाया गया और वृक्ष मित्र समिति के अनवरत चार वर्ष पूरे होने पर तीन जून 2022 को शाम छह बजे बजे शहर के विभिन्न मार्गों से एक विशाल रैली निकाली जाएगी, जिसमें वृक्ष मित्र समिति के सभी सदस्य व शहर के विभिन्न संस्थाओं के विद्यार्थी भाग लेंगे। मारवाड़ी युवा मंच द्वारा आइए बने पक्षियों का सहारा अभियान के तहत दिनों दिन बढ़ती गर्मी में न केवल इंसान ही परेशान है बल्कि पक्षी भी इस असहनीय गर्मी को सहने के लिए मजबूर है। इंसानों के पास तो गर्मी से निपटने के लिए लाखों उपाय है, बेजुबान पक्षियों के पास ऐसा कोई भी तरीका नहीं जिससे वह गर्मी से राहत पा सके। बढ़ती हुई गर्मी को देखते हुए राष्ट्रीय प्रकल्प जीव दया के तहत मारवाड़ी युवा मंच की ओर से शुरू किए गए आइए बने पक्षियों का सहारा अभियान के तहत मंच के सदस्यों ने शहर के विभिन्न स्थानों पर पक्षियों के लिए दाने व पानी पीने हेतु पैंतीस परिंदे की व्यवस्था की गई, जिनको मंच सदस्यों द्वारा नियमित रूप से संचालित किया जाएगा। मंच अध्यक्ष महेंद्र जैन ने कहा कि यह अभियान वाकई में सभी के लिए प्रेरणादायी है। सभी को इस अभियान से जुड़कर पक्षियों के लिए गर्मियों में चुगे पानी की व्यवस्था करनी चाहिए। आज की संस्था का एक सौ इक्यासीवां स्वैच्छिक रक्तदान शिविर लगाया गया, विधानसभा क्षेत्र सूरतगढ़ के विधायक श्री रामप्रताप कासनिया के द्वारा रिबन काटकर शिविर का उद्घाटन किया गया एवं स्व मनोज सुखीजा के चित्र पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी गई। मैत्री ब्लड सेंटर सूरतगढ़ के निदेशक सुनील योगी के नेतृत्व में ब्रिजेंद्र बिश्नोई, रमनदीप कौर व स्मेस्ता गोदारा ने 75 यूनिट रक्त संग्रहण किया। शहीद भगत सिंह डिफेंस एकेडमी सूरतगढ़ के छात्रों व मित्र मंडली मनोज सुखीजा सहित अनेक रक्तदाताओं ने रक्तदान किया। शिविर के आयोजन में अशोक सुखीजा, रंजन ताखा, विनोद चुग, अजय चुग, विष्णु तरण, मनोज जांगू, जयश्री चुग, अशोक भार्गव, आदित्य बांठिया, सुनील मोदी, आरती चुग, चेरी चुग, मोनू धुवा, सेवानिवृत्त इंजीनियर रमेश चंद्र माथुर सहित संस्था सदस्यों ने विभिन्न व्यवस्थाओं में सहयोग किया। केंद्र अध्यक्ष वीर दिलीप मिश्रा ने सभी रक्तदाताओं का आभार व्यक्त किया। संस्था द्वारा सभी रक्तदाताओं को प्रोत्साहन स्वरूप प्रशस्ति पत्र एवं उपहार देकर सम्मानित किया गया। पूर्व विधायक गंगाजल मील से मिला इंटक प्रतिनिधिमंडल। सूरतगढ़ थमल में चल रहे अनिश्चितकालीन धरने के संबंध में विस्तार से की चर्चा इंटक का प्रतिनिधिमंडल प्रदेश महामंत्री श्याम सुंदर शर्मा के नेतृत्व में पूर्व विधायक आदरणीय श्री गंगाजल जी मील जी के आवास पर मिला। इकाई अध्यक्ष लक्ष्मी लाल सुथार ने पूर्व विधायक महोदय को बताया कि इंटक संगठन ने राजस्थान सरकार में सम्माननीय ऊर्जा मंत्री जी श्री भंवर सिंह जी भाटी साहब के नेतृत्व में विद्युत विभाग के सचिव भास्कर ए सावंत व अन्य अधिकारियों से इस टाइम बाउंड प्रमोशन पॉलिसी के संबंध में विस्तार से चर्चा की तथा इन अधिकारियों को अतिशीघ्र आदेश करने के निर्देश दिए, लेकिन अभी तक उन्नीस सौ सत्तानवे व उन्नीस सौ अट्ठानवे के तकनीकी कर्मचारियों की टाइम बाउंड प्रमोशन पॉलिसी के आदेश नहीं हुए हैं, बल्कि इनके जूनियर कर्मचारियों जो दो हज़ार बारह में नियुक्त हुए उनके प्रमोशन देकर इनसे सीनियर बना दिया व उन्नीस सौ सत्तानवे व उन्नीस सौ अट्ठानवे में नियुक्त सभी कर्मचारी Sri Ganganagar हनुमानगढ़ जिले के हैं। प्रतिनिधिमंडल को पूर्व विधायक गंगाजल मील साहब ने आश्वस्त किया है कि मंगलवार तक टाइम बाउंड प्रमोशन पॉलिसी के आदेश नहीं हो जाते तो हम जयपुर जाकर ऊर्जा मंत्री महोदय से मिलकर आदेश करवाएंगे। आज धरना स्थल पर कांग्रेस के जिला उपाध्यक्ष बलराम वर्मा, किसान नेता राकेश बिश्नोई व अन्य ने धरने पर पहुंचकर समर्थन दिया।